जय हिंद। इस वीडियो में मैं बिल्कुल आसान भाषा में आपको बताऊंगा कि PE Ratio क्या होता है, यह कैसे निकाला जाता है तथा यह कैसे हमें हेल्प करता है किसी स्टॉक को बाई करने में। वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला आपके लिए, ध्यान से देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए PE Ratio क्या मतलब होता है इसका, पहले इसका फुल फॉर्म जानिए। पीई का फुल फॉर्म हो गया price upon earning, price upon earning ratio. Full form आप जान गए प्राइस अपॉन अर्निंग, लेकिन इसका मतलब क्या होता है, क्या मतलब होता है? देखिए पीई का मतलब होता है कितना लगाऊंगा और कितना मिलेगा, कितना रुपया लगाऊंगा उस पर कितना रुपया हमें मिलेगा। कितना लगाऊंगा मतलब हो गया शेयर प्राइस, अर्थात जो कंपनी का शेयर आप जिस रुपया पर उसको बाई करते हैं, और कितना मिलेगा इसका मतलब हो गया अर्निंग पर शेयर, शॉर्टकट में ईपीएस कहते हैं। अर्थात जितने रुपए का आप शेयर खरीद रहे हैं उस पर साल भर में आपको कितना मुनाफा होगा, इसको अर्निंग पर शेयर कहते हैं। अब हम लोग समझते हैं कि पीई निकालते कैसे हैं। देखिए यहाँ पर दो कंपनी का मैं एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ। मान लीजिए कंपनी ए है और कंपनी बी है। कंपनी ए का शेयर प्राइस है पाँच सौ रुपया और अर्निंग पर शेयर है सौ रुपया। अब अगर इस कंपनी का, कंपनी ए का हमें PE Ratio निकालना है तो इसके शेयर प्राइस में इसके अर्निंग पर शेयर से डिवाइड करेंगे तब इसका पीई आ जाएगा पाँच। उसी तरह जो कंपनी बी है इसका जो शेयर प्राइस है एक हज़ार रुपया और अर्निंग पर शेयर है सौ रुपया, तो इसका पीई निकालना है तो इसके शेयर प्राइस में इसका अर्निंग पर शेयर से डिवाइड करेंगे, इसका पीई आ जाएगा दस। अब आप बताइए इस दोनों में सस्ता कौन है? मैं यहाँ कंपनी के सस्ता महंगा की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ कंपनी का महंगा सस्ता जानने के लिए इसके लिए उसका वैल्यूएशन, उसका आउटस्टैंडिंग शेयर्स, तमाम चीज़ें देखनी होती है। यहाँ PE Ratio की बात हो रही है तो जाहिर सी बात है कि ये वाला सस्ता है, क्योंकि सौ रुपये कमाने के लिए हमें यहाँ सिर्फ पाँच रुपये देने पड़ रहे हैं और इसमें सौ रुपये कमाने के लिए हमें दस रुपये देने पड़ रहे हैं, तो इस लिहाज से यह सस्ता है। लेकिन जब आप किसी स्टॉक को बाई करने जाएँ तो उसका PE Ratio सस्ता है या महंगा है, इसको जानने के लिए आपको उस सेक्टर की जो दूसरी कंपनियां हैं उसके PE Ratio को देखना चाहिए। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ एफएमसीजी सेक्टर की दो कंपनियों को लिया हुआ हूँ एक एग्जाम्पल के लिए। मान लीजिए कंपनी सी है और कंपनी डी है। कंपनी सी का पीई है दस और कंपनी डी का पीई है बीस। अब इस दोनों कंपनियों का एक एवरेज पीई निकालेंगे हम लोग, तो एवरेज पीई आ गया पंद्रह। अब इससे हम लोग हिसाब बैठा लेंगे कि दोनों में से कौन सी कंपनी का पीई सस्ता है, तो कंपनी सी का पीई है दस, जो एवरेज पीई पंद्रह से सस्ता है। इसी तरह जब आप किसी कंपनी के शेयर को बाई करें तो उसका पीई सस्ता या महंगा या जानने के लिए आप उस इंडस्ट्री की जो दूसरी कंपनी है उसका एवरेज पीई निकालें और उससे अपना हिसाब बैठा लें। लेकिन अब जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको सुनकर आपके दिमाग चकरा जाएंगी। जी बिल्कुल, जैसे कोई कंपनी है अगर साल दर साल वो अपने प्रॉफिट को दुगुना कर ले रही है तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप उस कंपनी का पीई कितना है, किस पीई पर आप उस कंपनी के शेयर को बाई कर रहे हैं। जैसे एक उदाहरण से समझिए, मान लीजिए कोई कंपनी डी है जिसका शेयर प्राइस है सौ रुपया और इसका अर्निंग पर शेयर है दस रुपया साल दो हज़ार इक्कीस में। अब अगर इसका पीई निकालेंगे तो पीई आ जाएगा दस। लेकिन अगर यह कंपनी, कंपनी डी अगले साल अपने अर्निंग पर शेयर को दुगुना कर लेती है तब इसका पीई अपने आप आधा हो जाएगा। जैसे मान लीजिए दो हज़ार इक्कीस में इसका अर्निंग पर शेयर है दस रुपया, तो पीई हो गया दस। साल 2022 में अर्निंग पर शेयर है बीस रुपया, तो जब बीस रुपये के हिसाब से आप इसका पीई निकालेंगे तो हो जाएगा पाँच। तो यहाँ आप देखिए कि जैसे इसका अर्निंग पर शेयर दुगुना हुआ, PE Ratio अपने आप आधा हो गया। और साल दर साल जैसे जैसे इसका अर्निंग पर शेयर बढ़ते जाएगा, कंपनी का प्रॉफिट बढ़ते जाएगा, PE Ratio अपने आप कम होते जाएगा। तो जो स्मार्ट इन्वेस्टर होते हैं ना, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि PE Ratio कितना है, वह कंपनी को देखते हैं, स्टॉक को चुनते हैं, क्वालिटी स्टॉक को देखते हैं कि उसमें पोटेंशियल है या नहीं, उसमें ग्रोथ है या नहीं, तब जाकर उस कंपनी के शेयर को बाई करते हैं। सिर्फ PE Ratio देखकर वो कंपनी के स्टॉक को नहीं चुनते। और हमें भी सिर्फ PE Ratio सस्ता है या महंगा है यह देखकर उस कंपनी के शेयर को, किसी भी कंपनी के शेयर को बाई नहीं करना चाहिए। फिर भी मैं PE Ratio के लिए कुछ चीज़ें लिखा हूँ, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे किसी स्टॉक को चुनने में, उसके बारे में बताता हूँ। देखिए, PE Ratio जितना कम रहे उतना अच्छा माना जाता है। PE Ratio जितना कम हो उतना अच्छा माना जाता है, लेकिन यह निगेटिव में नहीं होना चाहिए। किसी भी कंपनी का PE Ratio निगेटिव में नहीं होना चाहिए, तब आप उस कंपनी के शेयर को बिल्कुल बाई मत करें। PE Ratio हमेशा लोवेस्ट दस पर होता है और हाईएस्ट तीस पर होता है। PE Ratio लोवेस्ट दस और हाईएस्ट तीस, जब दस के आसपास हो PE Ratio तो आप, तब आप उस कंपनी में जितना मन करे उतना रुपया लगा सकते हैं। लेकिन जब हाईएस्ट पर हो, यानी कि तीस पर हो या तीस से ऊपर हो, तब हमें उस स्टॉक में पैसा लगाने से बचना चाहिए। जब भी आप किसी कंपनी का पीई देखें स्टॉक को बाई करने के लिए, तो हमेशा उस इंडस्ट्री के जो जो दूसरी कंपनियां हैं उसके PE Ratio को ज़रूर देखें। इससे आपको यह अंदाज़ा लग जाएगा कि उस कंपनी का PE Ratio सस्ता है या महंगा है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो ज़रूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।